बच्चों, ओनलाइन क्लास में आप सभी का शागत है। हम पच्छा आठ्वी का वैकरण में सब्द और पद का अध्यन किये थे। जिसमें हम सब्द के भेज में उत्पत्ती के आधार पर सब्द के प्रकार वोग पढ़ चुके हैं। अब हम दूसरा पढ़ेंगे अर्थ के आधार पर तो अर्थ के आधार पर सब्द के भी अनेक भेज हैं। पहला है एकार्थी सब्द, दुसरा है अनेकार्थी सब्द, तीसरा है प्रयायवाथी सब्द, दुसरा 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 है प्रयायवाथी सब्द, कई सब्द हैं जिसका एक निस्चित अर्थ होता है दूसरा है अनेक आर्थी सब्द एक ही सब्द के कई अर्थ होते हैं और प्रसंद अठ्वा वाके के आधार पर उसका अर्थ गुहन किया जाते हैं ऐसे सब्दों को अनेकार्थी सब्द कहा जाता है जैसे अंबर अंबर का अर्थ कपड़ा भी है और आकाज ही है अर्थात एक सब्द एक ही है लेकिन उसके अलग अलग जगा अलग अलग अर्थ में वो प्रयूक्त होता है तो उसे अनेकार्थी सब्द बिकाते हैं और भी पत्र का जैसे पत्ता भी होता है पेड की पत्ते और चिथी उसी प्रकार और भी कई सब्द हम अपने हिंदी की पत्थ पुष्टत में पढ़ते हैं तीसरा है प्रयायवाची सब्द जिन सब्दों के अर्थ समान हो, वे प्रयायवाची कहलाते हैं, यहां एक बात ध्यान देने योग्य है, कि भासा का हर सब्द अपने में एक अलग अर्थ रखता है, उसमें सुक्ष्म अंतर अवस्य होता है, तभी एक सब्द के लिए दूसरा सब्दा है, जैसे आग, आग का प्रयायवाची है, पावक, अग्नी, अनल, उसी प्रकार आकास का है, प्रयायवाची, अंबर, गगन, व्योग, आसमान, और भी कई सब्दों, तो इसे एक सब्द के अर्थ समान हो, लेकिन उसके कई भासा के हर सब्द अपने में एक अलग अर्थ रखता है, उसका, तो उस इसे उसमें कुछ थोड़ा सा, ऐसा अंतर होता है, जो कि हमें पता भी नहीं चलता है, तब उसे प्रयायवाची सब्द कहते हैं, फिर विपरीत आर्थी सब्द, एक दूसरे के विपरीत अर्थ रखने वाले सब्द, उसे विपरीत आर्थी सब्द कहते हैं, और विलोग सब्द भी उसे कहते हैं यानि ठिक उसका उल्टा जैसा कि दिन का रात होगा जूट का सच होगा ज्यान का ज्यान होगा उसी प्रकार और भी बहुत से सब्द हैं जो कि ठिक विप्रीत होते हैं उल्टे होते हैं विलोम होते हैं उसे विप्रितार्थी सब्दे कहते हैं फिर है शुरुति सम्भिनार्थी सब्ध वे सब्ध जो सुन्ने में एक समान लगे लेकिन उनके अर्थ अलग-अलग हूँ शुरुति सम्भिनार्थी कहलाते हैं जैसे अन्य अनाज अन्य दुसरा अवधी अवध की भासा और एक अवधी समय सीमा ये सुन्ने में एक समान लगते हैं लेकिन उसके अर्थ अलग-अलग हूँ तो इसलिए उसे कहा गया है सुरुति सम्भिनार्थी सब्ध ये हो गया अर्थ के आधार पर सब्ध का वर्गी कहला प्रयोग के आधार पर है विकारी सब्द और अविकारी सब्द जब भासा में सब्दों का प्रयोग होता है तब वैकरल दिष्टी से विजिस कारे के लिए बने हैं उसी के अनिसारों में संध्या सर्वनाम आदी रूपों में समझा जाता है इसी आधार पर सब्दों को दो भागों में बाता जाता है पहला है विकारी सब्द जिन सब्दों में लिंग वचन काल आदी के कारण विकार अथात परिवर्तन आ जाता है उसे विकारी सब्द काल आते हैं जैसे लड़का से लड़के लड़कों आदी रूप भी बनते हैं सं आभवे सब्धेसर नहींौ 1 करदू fraction कोई बदलाव नहीं आता में नाभवय भी नटेएंग अवय भी इसेशन समुच्या जब्दक ुम्भब्दक ुप्ष्धम्यादी पींब्दक और निपातर अवİकारी सब्भाय मुं जैसे जहां लगभग ना तब यदी तो लेकिन के बिना जल्दी और भी बहुत सब्द हैं जिसमें किसी भी समय बदलाओ नहीं होता उसे अविकारी सब्द कहते हैं तथा अव्वे भी कहते हैं ये हो गया प्रयोग के आधार पर सब्दों का बर्दी करन फिर है चौथा रचना के आधार पर पहला रूर सब्द दूसरा योगी सब्द और किसरा योग रूर सब्द सब्द कैसे बनी सब्दों की रचना अर्था निर्मान के आधार पर सब्दों को इस प्रकार बाटा जा सकता है पहला है रूड सब्द जो सब्द एक अर्थ विसेश या वस्तू विसेश के लिए प्रयूथ हो या जो अपने मूल रूप में वभार में लाये जाएं रूड सब्द कहलाते हैं जैसे कुर्सी, फूल, कुट्टा, आदि रूड सब्द परंपरा से चले आते हैं और किसी विसेश अर्थ में प्रयूथ होते हैं इन सब्दों के खंड करने पर खंडों का कोई अर्थ नहीं निकलता जैसे नाक, बाल, जोल, सब, आदि नाक में ना और कौफ और अलग करने पर कोई अर्थ नहीं निकलता इसी प्रकर बाल, जल, सब, आधी सब्द भी रूड सब्द की स्रेणी में आते हैं जिसे रूड सब्द कहते हैं दूसरा है योगिक सब्द वे सब्द जो दो या अधिक सब्दों या सब्दांसों के योग से बने हैं जिनके खंड करने पर प्रते खंड का अर्थ निगले। योगिक सब्द कहलाते हैं। जैसे कि उसके नाम से ही स्पष्ट है योगिक याने योग द्वारा। योग करके जोड करके तो इसे वे योगिक कहलाता है। जैसे गुड सवार, अर्था गोडा पर सवार, गोडा धन सवार, गुड सवार, राज कुमार, राजा का कुमार, अर्था राज कुमार, प्रधान मंत्री, इसमें प्रधान मंत्री, प्रधान धन मंत्री, प्रधान मंत्री, प्रधान का भी अलग अर्थ है और मंत्री भी एलग भी उसका अर्थ पता चलता है और उसको जोड कर भी उसका अर्थ पता चलता है तो उसे योगित सब्द करते हैं पीर तिसरा योग्रूड सब्द rac unstOG सब्द दो सब्दों के मेल से तो बने हैं परन्तु किसी विशेस अर्थ का मुद्र कर्वात के और एक मिस्चित अर्थ में रूड हो जाते हैं योग रूड सब्द कहलाते हैं उधारणा चार critical अर्था 243 यहां 4- प्रखाई का अर्थ खाट जिस पर सोया जाता है, से है न गाय कूर्सि आदी से तो इसके निश्चित अर्थ में ये रूड होते हैं। पंकज अर्थात कमल सब्दे के अर्थों पर जाएं। तो पंक अर्थात कीचड जअर्थात जन्म लेने वाला है। किन्तु इसका अर्थ कमल का फूल ही है, किचर में उतकन हो ले हैं वाले किड़े मोकोडे नहीं, इस प्रकार इन सब्दों में योग भीवा और निस्चित अर्थ रूर भी हो गया, और भी इसके कई उधारान हैं जैसे लंबोदर, लंबोदर हम गणेश जी को कहते हैं, दसान जिसके अर्थात रावन को कहते हैं, जलर जी यानि कमल, पितांबर यानि विश्न भवा, इसी प्रकार महावीर यानि हनुमा, इसी प्रकार ये एक निस्चित अर्थ में रूर रहते हैं, तो इसे योग रूर सब्द कहते हैं, तो बच्चों आज के लिए इतना ये पाठ हम हमारा समाप्त होता है, अगले कच्चा में हम इसका अभ्यास करेंगे, धन्यवाद.